Hello friends, welcome to our YouTube channel 3ds creation. So आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 3ds max के अंदर टाइल्स को हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, बेसिक चीज़ें यूज़ करके हम टाइल्स को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अभी हम चलेंगे अपने 3ds max की स्क्रीन के ऊपर और यहाँ से हम जाएंगे टॉप व्यू पे भी हम हैं और यहाँ से पहले हम एक बॉक्स को क्रिएट करेंगे। जैसे कि मैंने बॉक्स को क्रिएट किया और बॉक्स मैंने कर दिया यहाँ से सिक्स मीटर बाय सिक्स मीटर का, सिक्स एम बाई सिक्स एम कर दिया मैंने। और यहाँ से मैं इसका एक्स को ज़ीरो कर दूंगा, वाई को ज़ीरो कर दूंगा और जेड को ज़ीरो कर दूंगा। और यहाँ से आप देखेंगे कि हमारा जो ये है ग्रिड लेवल के सेंटर पे आ गया। यहाँ से हम इसकी हाइट करेंगे, जैसे मान लो मैंने भी इसकी हाइट करी टू इंच के अराउंड और ये बॉक्स जो है वो हमारा बन गया। अब सबसे पहले हम जाएंगे rendering में, यहाँ से जाएंगे हम रेंडर सेटअप में। रेंडर सेटअप में जाने के बाद यहाँ से हम कस्टमाइज़ की जगह पहले कर देंगे H D T V. H D T V करने के बाद यहाँ से प्रोग्रेसिव की जगह बकेट और यहाँ से मैक्स सब डिवीज़न को हम ट्वेल्व कर देंगे। सेम वही सब चीज़ें रहेंगी हमारी। यहाँ पे डिनॉइज़र ऐड कर देंगे एक बारी और यहाँ से primary engine irradiance map, secondary हमारा राइट कैच ही रहता है। करंट प्रेजेंट जो है वो हाई की जगह हम इसको कर देंगे मीडियम। अब हम यहाँ से एक मटेरियल बनाएंगे टाइल का, एम प्रेस करेंगे और ये हमारा पुराना कोई स्लॉट जो है वो काफ़ी सारे आ गए। हम क्या करेंगे, यूटिलिटीज़ में जाके रीसेट मटेरियल एडिटर स्लॉट्स पे क्लिक कर देंगे और जितने भी हमारे स्लॉट्स हैं वो सारे के सारे रीसेट हो गए। अब हम यहाँ पे स्टैंडर्ड की जगह इसको कर देंगे वीरे। स्टैंडर्ड की जगह वीरे करने के बाद तो यहाँ से मैं डिफ्यूज़ में जाके यहाँ पे मैं जनरल में जाके ऊपर मैं सर्च कर दूंगा, यहाँ पे सर्च बाय नेम में टाइल्स। अब जैसे ही टाइल्स पे डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास तो आपके पास यहाँ पे टाइल्स का हैं वो शो हो जाएंगे, टाइल्स के कमांड्स। तो अब हम नीचे आएंगे यहाँ पे और यहाँ पे हम करेंगे एडवांस कंट्रोलर पे जाएंगे और यहाँ से पहले हम टाइल का कलर सेलेक्ट करेंगे, हमें टेक्सचर किस टाइप का चाहिए। यहाँ तो हम इसके ऊपर कुछ टेक्सचर भी यहाँ पे दे सकते हैं, अगर आपके पास कोई इमेज वगैरह है तो टेक्सचर की आप वो भी इसके ऊपर दे सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली वाइट टाइल बनाने के लिए आप यहाँ से प्योर वाइट कर देंगे। जैसे आपने यहाँ से वाइट कलर किया और ओके कर दिया और यहाँ से आप हॉरिजॉन काउंट को कर देंगे वन और नीचे भी कर देंगे वन। हॉरिजॉन्टल गैप और वर्टिकल गैप। हॉरिजॉन्टल गैप का मतलब ये होता है कि जैसे कोई भी हम बॉक्स वाली टाइल्स बनाते हैं और वो उसके बीच में जो ब्लैक लाइन आती है वो ब्लैक लाइन को हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल गैप और वर्टिकल गैप। अगर वो वर्टिकल पोजीशन पे आ रही है तो हम उसको वर्टिकल गैप बोलेंगे, अगर वो हॉरिजॉन्टल की पोजीशन पे आ रही है उसको हम हॉरिजॉन्टल गैप बोलेंगे।
तो अभी हम इसकी लाइन को इतना ही रखते हैं, बाकी हम देखेंगे कि अगर वो लाइन हमें ज़्यादा लगेगी तो हम कम कर देंगे, कम लगेगी तो हम उसको बढ़ा देंगे सिंपली। और यहाँ से जो हमारी लाइन है वो कलर उसका क्या आना चाहिए, हम इसको डार्क ग्रे रखेंगे अपनी लाइन का कलर। ठीक है, ये करने के बाद अब मैं सिंपली इस वाले ऑब्जेक्ट के ऊपर इसको मैं असाइन कर दूंगा। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे असाइन तो हो गया ऑब्जेक्ट, लेकिन अभी इसके बीच में हमारी टाइल्स जो है वो नज़र नहीं आ रही है, पूरी एक ही टाइल जो है हमारी इसमें शो हो रही है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर पहले हम यहाँ पे डालेंगे मॉडिफाई लिस्ट पे जाके UVW map. जैसे आप UVW map डालेंगे और यहाँ से बॉक्स सेलेक्ट करेंगे, और अब आप UV, U tiles को और V tiles को आप इसकी वैल्यू को बढ़ाएंगे। जैसे कि अभी हमारी सिक्स बाई सिक्स एम का बॉक्स है, तो हमारी अभी वर्टिकल में भी हमें छः बॉक्स चाहिए टाइल्स के और हॉरिजॉन्टल में भी छः बॉक्स चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे सिक्स करूँगा और यहाँ पे सिक्स करूँगा। जैसे मैंने इसको सिक्स और सिक्स किया, आप देख सकते हैं हमारी टाइल जो है वो बन चुकी है, एक दो तीन चार पाँच छः। वैसे ही हमारी तीन यहाँ पे और तीन है, छः हमारे यहाँ हो गए, सिक्स बाई सिक्स की हमारी टाइल्स जो है वो बन गई हैं। अब अगर हमें ये लाइन्स इसकी मोटी लग रही हैं तो इस लाइन्स को हम कम करने के लिए क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम कर दिया हमने इसकी वैल्यू को कम। तो आप देखेंगे जैसे आप इसकी वैल्यू को कम करेंगे टाइल्स जो हैं कि ब्लैक जो लाइन्स हैं वो और पतली हो गई। मैं इसको अगर वन फाइव कर दूंगा तो ये और पतली हो जाएगी। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं। तो हमें इसको वन फाइव तक ही हमें ठीक लगेगी टाइल्स। अब, अब क्या होगा कि हमें ये जो टाइल्स हैं ये टाइल्स की रिफ्लेक्शन भी होती है, तो हमें यहाँ पे रिफ्लेक्शन भी देनी होगी। जैसे मैं इसकी रिफ्लेक्शन की वैल्यू पे जाऊँगा और यहाँ से मैं इसको रिफ्लेक्शन कर दूंगा और इसको मैं ओके कर दूंगा, और यहाँ से मैं रिफ्लेक्शन ग्लॉसीनेस की वैल्यू को कम कर दूंगा मैं पॉइंट एट। जितनी इसकी रिफ्लेक्शन ग्लॉसीनेस की वैल्यू को मैं कम करूंगा उतना जो हमारी ग्लॉसीनेस है वो ब्लरिश इफेक्ट आएगा। जितनी इसकी वैल्यू को मैं बढ़ा दूंगा तो हमारा क्लियर ग्लास वाला इफेक्ट आएगा। तो इसलिए हम इसकी वैल्यू को ब्लरिश तब करते हैं जब हमें कुछ ब्लरिश इफेक्ट देना होता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद अब मैं इसको एक बार रेंडर करूँगा। रेंडर करने के लिए मुझे यहाँ पे कुछ लाइट चाहिए होगी। यहाँ से मैं VRay लाइट पे जाऊँगा और मैं यहाँ से एक VRay लाइट को क्रिएट कर दूँगा। VRay लाइट को मैंने क्रिएट कर दिया इसके ऊपर जस्ट, और यहाँ से मैं लाइट को वन कर दूंगा मल्टीप्लायर, और यहाँ से मैं लाइट को इनविजिबल कर दूंगा। तो अब मैं यहाँ पे एक बार इसकी टाइल्स की रिफ्लेक्शन जो है वो मैं देखने वाला हूँ। कंट्रोल सी प्रेस किया तो मेरे यहाँ पे कैमरा लग गया कि तो कैमरे के अकॉर्डिंगली मैं जितना उसको सेट करना चाहूँ उतना सेट कर सकता हूँ। अब मैंने इसको एक बार रेंडर करा तो रेंडर करके आप देखेंगे कि हमारी जो टाइल्स हैं वो हमारी बन गई हैं। अब इसमें क्या है कि अभी भी ग्लॉसीनेस आ तो रही है, लेकिन क्या है अभी हमें दिख नहीं रही इतनी, रिफ्लेक्शन हमें इतनी दिख नहीं रही। क्यों? क्योंकि उसके साथ में अभी कोई और चीज़ नहीं है। अगर आप इसकी रिफ्लेक्शन को मैं पूरी फुल कर दूंगा, अगर आपके पास यहाँ पे कोई वॉल हो या उस पर कुछ ऑब्जेक्ट बना हो तो then उसकी रिफ्लेक्शन भी हमें ग्राउंड पे दिखेगी।
तो अभी हमने इसकी रिफ्लेक्शन को फुल कर लिया, देन उसके बाद मैं रेंडर करूँगा तो हमारी रिफ्लेक्शन जो है वो आ रही है। अगर आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पे हल्की हल्की रिफ्लेक्शंस आ रही है, लेकिन अगर आपको प्रॉपर रिफ्लेक्शन देखनी है तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक बॉक्स को क्रिएट कर देता हूँ ताकि और ज़्यादा आपको क्लियर हो जाए कि किस टाइप की रिफ्लेक्शन की हम बात कर रहे हैं। मैंने यहाँ पे एक वॉल टाइप का क्रिएट कर दिया और देन अब मैं इसको एक बार रेंडर करूँगा तो आप देखेंगे कि इसका जो ऑब्जेक्ट है, अब आप देखेंगे इस पर हल्की हल्की हमें रिफ्लेक्शन जो है वो शो हो रही है। अगर आप यहाँ से ध्यान से देखेंगे ये वाले पार्ट पे तो हमें हल्का हल्का इफेक्ट आ रहा है रिफ्लेक्शन का। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.